नमस्कार और वेलकम तो लाइम इंस्टिटूट ऑफ एक्सपोर्ट एंपोर्ट लास्ट वीडियो में हमने बात की थी फ्रेश ओनियंस की टॉप टेन जो वेलुएशन के मुताबिक जो टॉप टेन कंट्री थी बायर्स कंट्री थी उनके बारे में बात की थी लेकिन आज के लेशन के वीडियो में हम ग्रोइंग कंट्रीप के बारे में बात करने वाले हैं अब ग्रोइंग कंट्रीप के लिस्ट में तो definitely आप जो है वो इस वीडियो को like जरूर करें आईए इस वीडियो को शुरू करते हैं So country number 8 की बात करें तो यह है UAE और यहाँ पर जो सारी जो countries और सारी जो countries उसमें valuation दिया गया है 2020 के USD 1000 का और 2021 में USD 1000 में और यहाँ पर आप देख सकते है growth rate जो है वो 2.63 percentage का growth rate है अभी हमाल लिए जो सबसे बड़ी figure है जो सबसे बड़ा prime figure है जहाँ पर हमको focus रखना है वो है growth rate जिस country में सबसे ज्यादा growth rate है उस country में specifically हमारे पास ज्यादा opportunity आने वाले time में भी हो सकती है next in the list is Thailand और Thailand में भी 15.84 percentage का growth rate जो है मलेशिया में अगर हम देखे तो 18.22 percentage का growth rate रजिस्टर हुआ है next in the list is Singapore Singapore में भी 29.61 percentage का growth rate जो है वो आप देख सकते है top 5 में से country number 4 है वो है France France में यहाँ पर सही growth rate किया सकते है 40.58 percentage का growth rate जो है वो यहाँ पर आप देख सकते है अब top 3 की बात करें तो यह है country number 3 और यह है श्रिलंका श्रिलंका में 41.53 percentage के हिसाब से यह है इस list की country number 3 next in the list is UK UK है country number 2 और 90.64 percentage के growth rate के साथ इस list की country number 2 है अब country number 1 पर आने से पहले अगर आप फर्स टाइम इस चैनल में आया है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वो बेल आइकोन को क्लिक कर दें और इस वीडियो को हो सके उतना ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें और इस वीडियो में दी गए information आपको सही लगती हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करें जो country number 1 है number 1 country जिसे हम कह सकते है वो है नेपाल 175% से भी ज्यादा का growth rate आप देख सकते है और सही valuation भी जो है वो देख सकते है तो इसलिए इस list की top country कह सकते है और जो सबसे ज्यादा percentage के इसाब से growth rate जिस country में onion में import करना में जो है वो register किया है वो है नेपाल Lime Institute में हम practical approach के साथ completely in-depth way से export and import की trainings provide करते है अगर आप भी सही तरीके से export and import सीखना चाहते है तो और भी आपकी screen पे दी गई contact details पे हम से contact करके inquiry कर सकते है आज के लिए Lime Institute के इस वीडियो में बस इतना ही बहुत ही जल्द ऐसी ही informative वीडियो के साथ हम आपके सामने वापिस आजिर होंगे तब तक के लिए नतन्यवाद